हालो प्रेंट्स खुश्ची रचिपी में आपका स्वागत है सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया ही बाउल में हूं मैंजरिंग कब से एक चोधाई कब हरा मुंग ताल डालेंगे मैंने छिलके वाली डाल ली है आप चाहें तो बिना छिलके वाली डाल का भी यूज़ कर सकते हैं एक चोधाई कब उड़त की डाल डालेंगे एक चोधाई कब चना डाल साथी में एक चोधाई कब चामल डालेंगे तो मैंने दाल चावल मिक्स कर लिए हैं आप इन्हें हमें पानी डाल कर भीगो कर छोड़ना है तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है तो दो गंटे के लिए इन्हें हम पानी में भीगोने के लिए छोड़ देंगे इसे कवर कर देते हैं दो गंटे हो गए हैं अब हम ढखकर हटा लेंगे जो दाल चावल है वो भी अच्छे से भीग चुके हैं तो आप देख सकते हैं दाल भी सौफ्ट हो गई है और चावल भी अच्छे से सौफ्ट हो गए हैं अब इसका पानी निकाल देंगे और साफ पानी से इने वोश कर लें सभी को मैंने साप पानी से वश्ष कर लिया है इसका कर आप मैंने एक मिकसर जाल लिया है तो जार में हम दालो उचाओब को डाल दिनके तो सभी को मैंने mixer jar में डाल दिया है अब इसमें हम 4 lesson की कलिया डालेंगे एक इंचे अधरक का टुकड़ डालेंगे अधरक को हम कट कर लेते हैं ताकि पीसने में इजी हो जाए दो हरी मिर्च डालेंगे हरी मिर्च को भी मैं कट कर रही हूँ स्वाद के नुशार नमक जार कटकन लगा कर अब इसे हम पीस लेंगे सभी को पीस कर मैंने पेस्ट तयार कर लिया है मैंने इसे पारिक पीस आए आप चाहे तो इसे दर दर अभी पीस सकते है अब इस पेस्ट को हम एक बाउल में निकाल लेंगे तो मैंने एक बाउल लिया है बाउल में हम इस पेस्ट को निकाल लेते हैं तो पूरे पेस्ट को मैंने बाउल में निकाल लिया है अब इसमें हम डालेंगे आधा जमच जीरा एक चोथे जमच अजवाइन आधा जमच कुटा हुआ खड़ा हरा धनिया हरा धन्या में ने दरदरा कोट लिया है आधा चमच चिली फ्लेक्सche डाल देंगे चिली फ्लेक्स की जगाप़ आप लाल मिच पाउडर भी डाल सकते हैं और चिली फ्लेक्स डालते समी ध्यान रखें क्योंकि इसमें हमने हरी मिच का भी यूज गिया है अगर आप तिखा बनाना चाहते हैं तो चिली फ्लेक्स की क्वांटिटी को आप बढ़ा भी सकते हैं एक चोथा ही चमच हल्दी पाउडर डाल देंगे बारिक कटा हुआ हरा धन्य पत्य डालेंगे तो अब सारी चुजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अगर दाल चामल आपके नहीं पीस रहे हैं तो आप थोड़े पानी का यूज कर सकते हैं बस धियान रखें जो बैटा रहें वो ज्यादा पतला ना हो तो अब सभी ची चुजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो दल चल्वल से बना ये नाश्ता एक बार जरूर बना कर देखें बहुत ही टेस्ट लगता है मौंग दाल के पकोड़े तstes आपने खाए होंगे लेकिन इस तरह से मिक्स दाल पकोड़े एक बार आप जरूर बना कर देखें सबी चीचों को मैंने मिक्स कर लिया है तो अब हम चलते हैं गेज की ओर मैंने पहले से ही कड़ाई में तेल डालकर गर्म होने के लिए रख दिया था तो जो तेल है वह भी गर्म हो गया है अब हमने जो बैटर तयार किया है उससे हम कड़ाई में पकोड़े डालेंगे तो इस तरह से हम कड़ाई में जितने पकोड़े आ जाएंगे उतने डाल देंगे गेस की फ्लेम को मीडियम टूलो करते हुए इसे हमें फ्राय कर लेना है मुंगदाल या बैसन की फकोड़े खाका कर आप बोर हो गए हैं तो इस तरह से यह पकोड़े जरूर बना कर देखे तो पकोड़ों को हम पलट-पलट कर प्राय कर लेंगे तो आप देख सकते हैं जो सारे पकोड़े हैं नो फ्राय हो चुके हैं अभी ने हम कड़ाई में से निकाल लेंगे इसी तरह से बाकी की बचे हुए बेटर से हम पकोड़े तयार कर लेंगे तो दाल चावल से गर्मा गर्म नाश्टा बन कर तयार हो गया है इसे आप अपने मन बसंचटनी सौस के साथ सर्व कर सकते हैं तो फ्रेंट्स इस तरह से मिक्स दाल पकोड़े जरूर बना कर देखे फ्रेंट्स आपको यह रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइट जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकान पर भी प्रेस करें ताकि जब भी कोई नई वीडियो डालू तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहें तो चलिए मिलते हैं एक और नई मज़ेदार रेसिपी के साथ थेंक यू फ्रेंड्स